तो प्यारे बच्चों, आज हम बात कर लेते हैं एक्सरसाइज 4.4 के बारे में। ठीक बच्चों, तो उससे पहले जो मैंने नेचर ऑफ the root बताया था कि भैया कैसे पता करेंगे कि आपका जो रूट्स है रियल है कि इमेजिनरी है, कि एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा, कैसे डिसाइड करेंगे, तो पहले आप लोग उसको क्लियर कर लीजिएगा, तभी आप लोग एक्सरसाइज को प्रोसीड करिएगा। तो देखिए मैं एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूँ कि देखिए कुल मिला जुला कर कोई आपको पूछ दे कि भैया नेचर ऑफ the root का क्या कैसे पता करेंगे, तो बेसिकली केवल एक बात पर ध्यान रखना है कि हम जो ना स्टैंडर्ड फार्मूला पढ़ते थे minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2 होता था। तो हम लोग जानते भैया ये हमारा क्या होता है, ये हमारा डी होता है। डी मतलब डिस्क्रिमिनेंट होता है कि नहीं, बिल्कुल होता है। तो ये जो डी होता है हमारा b square minus 4ac, इसी के से ही हम डिसाइड करते हैं भैया आपका क्या होगा, रियल होगा कि इमेजिनरी होगा। अगर इसकी वैल्यू आपकी कभी पॉजिटिव आ जाए और क्या आ जाए, डिस्टिंक्ट आ जाए, तो क्यों मतलब पॉजिटिव और डिस्टिंक्ट आ जाए तो क्या होगा, तो आपका भैया रूट्स क्या होंगे, रूट्स आपके डिस्टिंक्ट होंगे, मतलब अलग अलग होंगे, मतलब 2 होगा 4 होगा। ठीक है, अगर भैया इसकी वैल्यू 0 के इक्वल आ जाए तो क्या होगा, हाँ बिल्कुल सही, इक्वल रूट्स होगा। अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव आ जाए तो हमारा रूट्स क्या होगा, नो रियल रूट्स होंगे, यानी आपके रूट्स बेसिकली क्या होंगे, इमेजिनरी होंगे। कैसे होंगे देखिए अपने क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे। तो ठीक बच्चों, बस यही मेरा बेसिकली कॉन्सेप्ट है। नेचर ऑफ रूट्स आपको पता करना, तो कैसे पता करेंगे, बेसिकली डिस्क्रिमिनेंट से ही पता करेंगे। अगर इसकी वैल्यू हमारी देखिए क्या आ जाए, अगर पॉजिटिव है तो भैया डिस्टिंक्ट एंड रियल रूट्स होंगे। क्या होंगे, डिस्टिंक्ट एंड रियल रूट्स होंगे। अगर इसकी वैल्यू 0 हो गई तो बस ये दोनों रूट्स क्या होंगे, इक्वल होंगे, जैसे 2 2 4 4। ठीक बच्चों, और उसी प्रकार इसकी वैल्यू अगर नेगेटिव हो गई तो क्या होगा, इमेजिनरी रूट्स होगा। ठीक बच्चों, तो देखिए हम पहला क्वेश्चन कंसिडर करते हैं, क्या दिया कि 2x square, देखिए पहले वाले का हम निकालेंगे 2x square minus 3x plus 5 equal to 0 दिया है, बिल्कुल दिया है। यहाँ पर b की वैल्यू कितनी है, -3 है, a की वैल्यू कितनी है, 2 है, और हमारी c की वैल्यू कितनी है, 5 है। तो बस d की वैल्यू निकालते हैं, d equal to b square कहाँ पर है, यहाँ पर 9 माइनस 4 इंटू 2 इंटू 5, तो यहाँ पर देखिए माइनस में आएगा, कितना आएगा यहाँ पर 9 माइनस कितना है बोलिए आप लोग, हाँ बेसिकली आपका 31 आएगा, -31। तो यह हमारा क्या होगा, यह हमारा देखिए नेगेटिव है कि नहीं, बिल्कुल नेगेटिव है। तो क्या कह देंगे भैया आपका रूट्स क्या है, नो रियल रूट्स हैं। क्या है, नो रियल रूट्स हैं। बेसिकली आपके रूट्स जो है इमेजिनरी हैं। ठीक बच्चों, हाँ ना बोलिए, बिल्कुल। तो उसी प्रकार देखिए मैं सेकंड वाला आप लोग करिएगा, कितना आएगा बताइएगा, 3x square minus 4 root 3 x plus 4 equal to 0। इसको मैं भी करवा देता हूँ, लास्ट वाला आप लोग कर लीजिएगा एक बार ट्राई। तो देखिए इसको हम लोग कैसे निकालेंगे, पहले ए लिख लेते हैं, कितना है ए आपका 3 है, बी कितना है माइनस टाइम्स आप 4 √3 है, माइनस का हम लोग बहुत ध्यान रखेंगे। ठीक बच्चों, और हमारा सी क्या बेसिकली 4 है। तो चलिए बस फार्मूला में रखते हैं, डी की वैल्यू कितनी आती देखते हैं, पहले हम इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, 4 16 इंटू 3, ठीक बच्चों, माइनस 4 इंटू 4 इंटू 3। ठीक बच्चों, तो हमारा कितना देख ही रहे हैं भाई, कुल मिला जुला कर देखिए पॉजिटिव आ रहा है कि नहीं, हमारा बेसिकली 0 आ रहा है, आ रहा है कि नहीं? बिल्कुल आ रहा है। एक बार मुझे चेक कर लेने दीजिए। 3, यहाँ पे हमारा ए की वैल्यू 3 है, बी की वैल्यू -4√3 है और यहाँ पर हमारा 4 है, तो यहाँ पर होगा आपका 16 × 3, ठीक बच्चों, और -4 × 4, तो यहाँ पर हमारा आ गया 0। तो जब हमारे डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू 0 आती है तो हमारे क्या होते हैं, हमारे रूट्स से बेसिकली क्या आते हैं, इमेजिनरी, सॉरी हमारे रूट्स क्या होते हैं, बेसिकली इक्वल होते हैं। ठीक बच्चों, समझ में आया? बहुत आसान है, बस हमें इन तीनों बातों पर ध्यान रखना है बस, ठीक है। आप लोग बेसिकली समझ गए होंगे। तो चलिए आज के लिए धन्यवाद। लास्ट वाला आप लोग कर लीजिएगा, ठीक बच्चों।